हेलो एवरीवन, आज का हमारा वीडियो रहेगा पाइथन के इंट्रोडक्शन पर। सबसे पहले हम देखते हैं कि पाइथन होता क्या है। What is Python. Python एक प्रोग्रामिंग भाषा है। Python is a programming language, जैसे कि हमारे C, C plus plus, Java, P H P, V B dot net, दूसरी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, बिल्कुल उनकी तरह पाइथन भी एक प्रोग्रामिंग भाषा है। प्रोग्रामिंग क्या होता है, ये हमने एक पहले एक वीडियो बनाया था, छोटा सा वीडियो, उसमें आप देख सकते हो। इट इज़ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, यह ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड होती है। तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड क्या होती है, प्रोसीजर लैंग्वेज क्या होती है, फंक्शनल क्या होती है, ये भी हमने पहले एक वीडियो में देख लिया था। इट इज़ इंटरप्रीटेड, ये इंटरप्रीटेड होती है। अब इंटरप्रीटेड, इंटरप्रीटर और कंपाइलर दो अलग अलग चीज़ें हैं। कंपाइलर है वो पूरे प्रोग्राम को एक साथ कंपाइल करता है और इंटरप्रीटर है वो लाइन बाय लाइन इंटरप्रीट करता है। इट इज़ इंटरेक्टिव, ये इंटरेक्टिव है, ये इंटरेक्ट करेगी आपसे, आप इससे इंटरेक्ट कर सकते हो। आप इनपुट दोगे या आउटपुट देगा, तो ये इंटरेक्ट करेगी। It is a high level programming language, ये एक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जैसे प्रोसीजरल है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, तो उनको हम लो लेवल और हाई लेवल भी बोल सकते हैं। सी लैंग्वेज अब लो लेवल लैंग्वेज हो गई और ये हाई लेवल हो गई, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है वो C plus plus, H, P H P, Java और Python. It is a server side scripting language, ये सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। तो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज तो है ही और सर्वर साइड है। पटकथा यहाँ हिंदी में बोला है तो स्क्रिप्ट का मतलब होता है जैसे मूवीज़ वगैरह आप नाटक का मंचन होता है वो देखते होंगे तो उसमें एक स्क्रिप्ट होती है, जैसे स्क्रिप्ट में लिखा है नाटक या मूवी बिल्कुल वैसे वैसे ही चलेगी। तो ऐसे ही आपने अगर स्क्रिप्ट लिख दी है, एक प्रोग्राम लिख दिया है, तो वो सॉफ्टवेयर है या वो प्रोग्राम है वो बिल्कुल वैसे ही बिहेव करेगा जैसे जैसे आपने लिखा है, लाइन बाय लाइन चलेगा। यह सर्वर पर चलती है, it runs on server. Scripting language तो है, लेकिन स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज दो तरह की होती है, क्लाइंट साइड पर भी चलने वाली और सर्वर पर भी चलने वाली। तो एक वेबसाइट में दो साइड होती है, क्लाइंट साइड और सर्वर साइड। क्लाइंट साइड जैसे फेसबुक यूज़ कर रहे हैं, व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं, I R C T C use कर रहे हैं, गूगल यूज़ कर रहे हैं, तो हम लोग क्या है, हमारे मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर में हम चला रहे हैं, तो हम लोग क्लाइंट है। और सर्वर है वो कंपनी का सर्वर है, अगर यूएसए की कंपनी जैसे गूगल वगैरह हो सकता है, उनका यूएसए में सर्वर होगा या इंडिया में कहीं पर होगा।
तो पी पाइथन है वो सर्वर साइड है, जैसे कि पी एच पी होती है, A S P dot net होती है, जावा होती है। जावा में सर्वलेट्स आते हैं ना, वो सर्वर पर चलते हैं। क्लाइंट साइड पर चलती है जावा स्क्रिप्ट चलती है, एच टी एम एल चलती है। जावा में बात करें तो एपलेट्स है, वो क्लाइंट मशीन पर चलते हैं। तो इस तरह से स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज दो तरह की हो गई, एक क्लाइंट मशीन पर चलने वाली, एक सर्वर पर चलने वाली। It was created by Guido van Rossum in 1991। इसे उन्नीस सौ इक्यानवे में गुइडो वान रोसम द्वारा बनाया गया था। Like Perl, Python source code is also available under the G N U, General Public License G P L. तो पर्ल की तरह ही पाइथन का सोर्स कोड है वो भी जनरल पब्लिक लाइसेंस जीपीएल के तहत उपलब्ध होता है। तो सोर्स कोड उपलब्ध होने का मतलब क्या है? सोर्स कोड का मतलब हुआ कि जो लैंग्वेज है उसका सोर्स कोड पब्लिकली अवेलेबल होता है फ्रीली, तो आप नए मॉड्यूल्स उसमें जोड़ सकते हो या फिर मॉडिफाई करके भी आप उसमें काम कर सकते हो। अब ये देखना है कि पाइथन क्या होती है तो पता लग गया, लेकिन पाइथन क्यों सीखना है भाई? कुछ ना कुछ काम में आती हुई तभी हम सीख रहे होंगे। वाई टू लर्न पाइथन? तो जैसा कि हमने देखा पाइथन क्या है, एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, एक पटकथा भाषा है। अब ये स्क्रिप्टिंग इंग्लिश में याद रखो तो ठीक रहेगा, क्योंकि बार बार वही इंग्लिश में नाम आएगा। अब हिंदी में पटकथा एक समझने के लिए देख सकते हो कि भाई स्क्रिप्टिंग का मतलब क्या होता है, पटकथा। और पटकथा भी कई बार अपने समझ में नहीं आता, शुद्ध हिंदी हो गई तो स्क्रिप्टिंग ठीक है। स्क्रिप्टिंग से स्क्रिप्ट का पता तो चल जाएगा भाई स्क्रिप्ट होती है मूवी की या कोई नाटक की स्क्रिप्ट होती है। Python is design to be highly readable. Python को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि इसको हम आसानी से पढ़ सकते हैं। जैसे कि हम इंग्लिश हिंदी की बुक्स पढ़ते हैं, वैसे ही कंप्यूटर के अंदर प्रोग्राम लिखा हुआ है उसको भी आसानी से पढ़ सकते हैं। ये ह्यूमन रीडेबल है, बहुत ही हाईली रीडेबल है मतलब। तो कोशिश की गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारी जो ह्यूमन रीडेबल लैंग्वेजेज है हिंदी इंग्लिश, उनकी तरह इसको बनाने की कोशिश की गई है। It uses English keywords frequently. तो इसके अंदर की इंग्लिश के कीवर्ड्स ही फ्रीक्वेंटली यूज किए जाते हैं, अंग्रेजी के कीवर्ड अक्सर उपयोग में करते हैं। It do not use punctuations like period, comma and parenthesis. तो ये जो विराम चिन्ह होते हैं जिसमें कोमा, अल्प विराम, सेमीकोलन, कर्ली ब्रेसेज, पेरेंथेसिस, ये सब इसके अंदर यूज नहीं किए गए हैं। क्योंकि जैसे अब इंग्लिश की हम बुक देखते हैं तो इंग्लिश की बुक में ये चीज़ें अपने को नहीं देखने को मिलते हैं, लेकिन जब हम प्रोग्रामिंग करते हैं C, C plus plus, Java, अभी तक की जितनी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी पाइथन को छोड़ के, उनमें हम इनमें यूज़ कर रहे थे, कर्ली ब्रेसेज यूज़ कर रहे थे, कुछ पाँच छः लाइनों का ब्लॉक है कोड का, वो मान लो फॉर लूप के अंदर आ रहा है या इफ़ के अंदर आ रहा है, तो पूरा का पूरा ब्लॉक उसके अंदर आ रहा है, इसलिए उसको एक ब्लॉक बनाने के लिए हम कर्ली ब्रेसेज यूज़ कर रहे थे। लेकिन यहाँ पर क्या है, कर्ली ब्रेसेज यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, उनका इंडेंटेशन कर देंगे, उनको एक सीध में लिखेंगे तो वो एक ब्लॉक बन जाएगा अपने आप में। तो ये कितनी अच्छी बात है इसके अंदर, इसलिए ज़्यादा रीडेबल भी है। It has fewer lines of code than other languages. तो अन्य भाषाओं की तुलना में कोड की लाइनें भी कम लिखनी पड़ती है, क्योंकि हमने पेरेंथेसिस हटा दिया, कर्ली ब्रेसेस हटा दिया, कोमा, सेमी कोलन वगैरह, कोलन वोलन वो सारे हटा दिए, तो वो ऑब्वियसली अपने आप ही जो कोड है वो कम लिखना पड़ेगा हमें। Advantages of learning Python, Python सीखने के फ़ायदे क्या क्या है? Python is a beginners language. Python एक शुरुआत की भाषा है। जैसे हम सी लैंग्वेज सबसे पहले सीखते हैं क्योंकि ये सबसे आसान होती है, उसके बाद भी दूसरी लैंग्वेज सीखते हैं। अगर आप शुरू में सी प्लस प्लस जावा वगैरह सीखने की कोशिश करेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, इसलिए हम सी लैंग्वेज सीखते थे। तो बिल्कुल सी की तरह ये बिल्कुल ही सिंपल लैंग्वेज है, इसलिए इसको बिगिनर्स लैंग्वेज बोला गया है कि आप शुरुआत, आपको कुछ भी नहीं आता तो पाइथन आप शुरू में सीख सकते हो। It supports the development of a wide range of applications from simple text processing to W W W browsers to games. तो ये जो सरल टेक्स्ट प्रोसेसिंग है जिसमें फाइल को रीड राइट करना, मॉडिफाई करना, या फिर W W W world wide web है उसके ब्राउज़र से लेकर गेम्स वगैरह बनाने से लेकर विभिन्न तरह के एप्लीकेशन है उनको बनाने में सक्षम है ये लैंग्वेज। तो किसी भी तरह का काम इसमें कर सकते हैं। It encapsulates code within classes. क्योंकि ये एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है, तो इसके अंदर जो कोड है वो एनकैप्सुलेटेड रहता है क्लास के अंदर। Python is interpreted. Python is processed at run time by the interpreter. तो पाइथन को इंटरप्रीट की जाती है, पाइथन को इंटरप्रीटर द्वारा रन टाइम पर प्रोसेस किया जाता है। तो ये हमने पहले भी देख लिया कि कुछ लैंग्वेजेस है उनको कंपाइल करते हैं फिर रन करते हैं, और कुछ है वो इंटरप्रीट होती है। कंपाइलर इंटरप्रीटर में हमने डिफरेंस भी देख लिया। इंटरप्रीटर लाइन बाय लाइन है, चेक करता है grammar. We do not need to compile our program before executing it. तो हमारा प्रोग्राम उसको एग्जीक्यूट करने से पहले हमें यहाँ पर कंपाइल करने की ज़रूरत नहीं है। This is similar to Perl and P H P. तो ये पर्ल और पी एच पी के से कुछ समानताएं हैं इस लैंग्वेज की। Python is interactive. We can actually sit at a Python program and interact with the interpreter directly to write our programs. तो पाइथन है वो इंटरेक्टिव है। हम वास्तव में क्या एक पाइथन के प्रॉम्प्ट पर बैठकर उसके साथ में आप प्रोग्राम्स लिखने के लिए इन्वर्टर इंटरप्रीटर के साथ में कम्युनिकेट कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। इंटरेक्टिव का हमने देख लिया कि आप इनपुट दोगे आउटपुट आएगा उसमें, तो इनपुट आउटपुट दोनों लेते रहेंगे और रियल टाइम पर ये कम्युनिकेशन करेगी, कम्युनिकेट करेगी, इंटरेक्ट करेगी यूजर के साथ।
पाइथन के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है, पाइथन की विशेषताएं। It supports functional and structured programming method as well as OOP. तो जैसे कि हमने देखा कि पहले भी कि ये टेक्स्ट को प्रोसेस कर सकती है, W W W world wide web पर ब्राउज़र है उसको डिज़ाइन कर सकते हैं, काम कर सकते हैं उस पर, गेम्स वगैरह डिज़ाइन कर सकते हैं वो दूसरी एप्लीकेशन। तो वैसे यहाँ पर क्या है कि ये शुरू से लेके लो लेवल लैंग्वेज से लेके हाई लेवल लैंग्वेज कैसा ही बिहेवियर इससे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, कैसे भी आप कर सकते हो। जैसे कि फंक्शनल है, स्ट्रक्चर्ड है, ऊप्स है, हाई लेवल लैंग्वेज। तो लो लेवल से लेके हाई लेवल लैंग्वेज किसी तरह इसको यूज़ किया जा सकता है। It can be used as a scripting language, ये एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज के रूप में काम में लेते हैं इसको। It can be compiled to byte code for building large applications. तो बड़े एप्लीकेशंस बनाने के लिए हम इसको कंपाइल कर सकते हैं बाइट कोड के अंदर। It provides very high level dynamic data type and support dynamic type checking. तो ये बहुत ही उच्च स्तरीय गतिशील डेटा प्रकार प्रदान करता है और गतिशील प्रकार की जांच का समर्थन करती है। High level dynamic data type का मतलब हुआ, जैसे पीएचपी के अंदर हमने देखा कि हमें बताने की जरूरत नहीं है उसका डेटा टाइप क्या होगा, वेरिएबल का वेरिएबल का नाम लिखेंगे और फिर जब जिस टाइप का उसमें डेटा हम असाइन करेंगे उसी टाइप का वो डेटा टाइप बन जाएगा। तो वैसे ही यहाँ पर है पाइथन के अंदर डेटा टाइप बताने की जरूरत नहीं है डिक्लेयर करते टाइम, जब उसमें कुछ वैल्यू असाइन करेंगे तो उसी टाइप, जिस टाइप की वैल्यू है उसी टाइप का वो डेटा टाइप हो जाएगा। इसीलिए इसको बुलाया गया है कि high level dynamic data type को सपोर्ट करती है और डायनेमिक टाइप चेकिंग होती है इसके अंदर। It provides very high level dynamic data type and support dynamic type checking. It supports automatic garbage collection, यह ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन को सपोर्ट करती है। गार्बेज कलेक्शन पर भी हमारा एक छोटा सा पहले का वीडियो है। गार्बेज का मतलब होता है कचरा, और यहाँ पर कचरे से क्या मतलब है, यहाँ पर हमारी जो मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी रैम है, उसके अंदर ऐसा डेटा जो कि अभी हमारे काम का नहीं है, हम काम में ले चुके हैं और काफ़ी टाइम तक काम में नहीं आने वाला है वो, तो वो एक तरह से गार्बेज हो गया, हमारे लिए कचरा हो गया। तो उसको हटाना ज़रूरी है ताकि हम काम की चीज़ें उसमें स्टोर कर सकें उस लोकेशन पर, उस लोकेशन को हम रीयूज कर सकें और हमारे जो स्पीड है उसको हम बढ़ा सकें। तो ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन की सुविधा इसमें रहती है। It can be easily integrated with C, C plus plus, COM, ActiveX, CORBA and Java. तो इसे C, C plus plus, COM, ActiveX, CORBA और जावा के साथ आसानी से एकीकृत इंटीग्रेट किया जा सकता है। अब हम देखते हैं कि पाइथन के एप्लीकेशंस क्या क्या हैं, क्या क्या अनुप्रयोग है, प्रयोग है पाइथन के, कैसे कैसे काम में इसको ले सकते हैं।
पाइथन है वो इजी टू लर्न है, जैसे कि हमने पहले भी देखा। Python has few keywords, simple structure and clearly defined syntax. इसको आसानी से हम सीख सकते हैं क्योंकि पाइथन के अंदर कीवर्ड्स है वो बहुत ही कम है इसके अंदर, और संरचना इसकी सरल है और एक स्पष्ट रूप से परिभाषित वाक्य विन्यास है, क्योंकि इंग्लिश के वर्ड्स हम यूज ले रहे हैं इसके अंदर, और जो comma, semicolon, curly braces, parenthesis वगैरह हमने हटाई दिए हैं, तो जो सिंटेक्स है, जो सेंटेंस बनता है वो भी काफ़ी आसान होता है समझने में। ईजी टू रीड है। Python code is more clearly defined and visible to the eyes. तो आसानी से पढ़ने के लिए पाइथन कोड को अधिक स्पष्ट रूप से परिभाषित और आंखों को दिखाई देता है, क्योंकि फालतू चीज़ें हमने हटा दी है तो बिल्कुल इंग्लिश की बुक पढ़ते हैं वैसे हम प्रोग्राम को पढ़ सकते हैं इसमें। Easy to maintain, Python source code is easy to maintain. उसको मेंटेन करना बहुत ही आसान है इसके कोड को। A broad standard library, Python's library is very portable and cross platform compatible on Unix, Windows and Macintosh. तो इसके पास एक बहुत ही बड़ी स्टैंडर्ड लाइब्रेरी है, जैसे हमारी लाइब्रेरी होती है स्कूल कॉलेज के अंदर जिसमें क्या बुक्स होती है, तो वैसे ही कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है उसके अंदर क्या होता है, लाइब्रेरी होता है, और वहाँ पर बुक्स नहीं होती, वहाँ पर क्या फाइल्स रहेगी, फाइल्स रेडीमेड कुछ बनाए हुए फंक्शंस मेथड्स रहेंगे हमारे पास, वो उसके अंदर पहले से स्टोर रहेंगे। तो वो काम करना तो हमें वापस प्रोग्रामिंग उसकी करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा रेडीमेड फंक्शन है, मेथड है, उसको हम इसको काम में ले सकते हैं। और पाइथन की जो लाइब्रेरी है वो बहुत ही पोर्टेबल है। पोर्टेबल का मतलब आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं क्रॉस प्लेटफॉर्म पर, जिसके अंदर प्लेटफॉर्म हमारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम हो गए जैसे कि यूनिक्स है, विंडोज़ है, मैसिंटोश है। Interactive mode, Python has support for an interactive mode which allow interactive testing and debugging of code. तो इंटरेक्टिव मोड होता है इसके अंदर पाइथन में, इसमें क्या है, इंटरेक्टिव टेस्टिंग और कोड की डीबगिंग की अनुमति देता है। ये पोर्टेबल होता है, Python can run on a wide variety of hardware platform and has the same interface on all platforms. Portable मैंने बता ही दिया कि एक जगह से दूसरी जगह आसानी ले जा सकते हैं। तो पोर्टेबल है कि विभिन्न प्रकार के हार्डवेयर प्लेटफॉर्म पर चल सकता है, और साथ में सॉफ्टवेयर तो हमने देखा है ऑपरेटिंग सिस्टम, तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों ही कई सारे पर ये सपोर्ट करता है। Extendable, we can add low level modules to the Python interpreter. These modules enable programmers to add और customize their tools to be more efficient. तो इसको हम एक्सटेंड कर सकते हैं, इसका विस्तार करते कर सकते हैं, जैसे मैंने बोला क्योंकि हमें सोर्स कोड अवेलेबल है तो हम नए मॉड्यूल्स बना के इसमें ऐड कर सकते हैं। तो हम पाइथन का जो इंटरप्रेटर है उसमें नए मॉड्यूल्स हैं उनको जोड़ सकते हैं, और ये मॉड्यूल है वो प्रोग्राम को अधिक कुशल होने के लिए अपने टूल्स को जोड़ने या उसको अनुकूलित करने में सक्षम बनाते हैं। तो हम अब हमारे अकॉर्डिंग, हमारे अनुकूलन, हमारी जो सुविधा है उसके हिसाब से जो है उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं हम इसको।
Database Python provides interface to all major commercial databases. तो डेटाबेस है उसको सपोर्ट करती है पाइथन, सभी प्रकार प्रकार के जो कॉमर्शियल डेटाबेस है, वाणिज्यिक डेटाबेस है, उनको इंटरफेस प्रदान करती है और इनको सपोर्ट करती है। GUI programming, Python support GUI application. GUI का मतलब ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जिनमें ग्राफिक्स होती है, तो उसको सपोर्ट करती है। That can be created and ported to many system calls, libraries and Windows systems such as Windows, M F C, Macintosh and the X Windows system of Unix. तो जी यू आई प्रोग्रामिंग इसके अंदर कर सकते हैं। पाइथन जी यू आई अनुप्रयोगों का समर्थन करता है और जिसे कई सिस्टम को लाइब्रेरी और विंडोज सिस्टम जैसे विंडोज, मैकिंटोश और यूनिक्स एक्स विंडोज सिस्टम बनाया जा सकता है। Scalable, Python provides a better structure and support for larger programs than shell scripting. तो सेल स्क्रिप्टिंग की बजाय ये बड़े प्रोग्राम्स है उनको सपोर्ट करती है। सेल स्क्रिप्टिंग के अंदर इतने बड़े प्रोग्राम्स हम नहीं लिख पाते हैं। Thank you.